देश में इस वक्त रबी की फसलों की कटाई अंतिम चरण पर है। अप्रैल के महीने में बोई जाने वाली कई फसलें ऐसी हैं जिनके विकास में बेहद कम समय लगता है, जिनमें मूंग, मूंगफली, मक्का और बेबी कॉर्न शामिल है। इन फसलों की बुवाई कर किसान कम समय और कम लागत में अच्छा मुनाफा प्राप्त कर सकते हैं। नमस्कार, मैं अश्विनी वानखड़े और स्वागत है आपका कृषि न्यूज़ में। sanyukta rashtra के सतत विकास के लक्ष्यों पर चित्रकूट में दीनदयाल शोध संस्थान द्वारा आयोजित प्रथम त्रिदिवसीय अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का शुभारंभ दीनदयाल परिसर के विवेकानंद सभागृह में केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्री narendra singh tomar द्वारा किया गया। इस अवसर पर तोमर ने यह भी कहा कि sanyukta rashtra द्वारा निर्धारित सतत विकास के लक्ष्यों की प्राप्ति के लिए राज्य सरकारों के साथ मिलकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में केंद्र सरकार प्रभावी कार्य कर रही है। और साथ ही तोमर ने कहा कि दीनदयाल शोध संस्थान चित्रकूट में आना हम सभी को अच्छा लगता है, क्योंकि यहाँ धरा की पावनता ही ऐसी है, ये श्रद्धा का केंद्र है। चित्रकूट में नानाजी देशमुख ने दीनदयाल शोध संस्थान केंद्र स्थापित किया है। आमतौर पर शादी के वक्त दूल्हा दुल्हन को ऐसा तोहफा दिया जाता है जो आगे उनके काम आए, या फिर कुछ ऐसा उपहार दिया जाता है जो बुरी वक्त में उनकी ज़रूरत को पूरा कर सके। लेकिन Gujarat की एक शादी में वक्त की ज़रूरत के हिसाब से सटीक तोहफा दिया गया। दरअसल Rajkot से एक अजीब सा मामला सामने आया है। यहाँ एक शादी में दूल्हे को उपहार में नींबू दिए गए हैं। बढ़ते दामों के बीच दूल्हे को नींबू उपहार में देने की चर्चा अब हर ओर हो रही है। जानकारी के मुताबिक ये मामला Rajkot के धोराजी शहर का है। हरियाणा सरकार ने किसानों को बैंकों से लेन देन पर बड़ी राहत दी है। बैंकों से लेन देन पर पहले उन्हें 2000 रुपये का स्टैम्प शुल्क लगाना पड़ता था, जिसे कम करके अब सिर्फ 100 रुपये कर दिया गया है। इस फैसले से प्रदेश में 16 लाख से ज़्यादा किसानों को लाभ मिल सकता है। cm manohar lal khattar ने प्रदेश में किए गए अपने कार्यों को गिनाते हुए कृषि क्षेत्र के काम भी गिनाए। उन्होंने कहा कि सरकार का लक्ष्य कृषि सुधार और किसानों का उत्थान करना है। खरीफ फसलों की बिजाई की प्रक्रिया शुरू हो गई है। फिलहाल कपास की बिजाई का समय शुरू होने वाला है। ऐसे में किसान अपने खाली हो चुके खेतों में कपास की बिजाई करना चाहते हैं तो अभी से तैयारी कर लेनी चाहिए, क्योंकि विशेषज्ञों के अनुसार कपास की बिजाई का उचित समय 15 अप्रैल से 15 मई तक का माना गया है। लेकिन इस बार गर्मी जल्द ही दस्तक दे चुकी है और लगातार बढ़ती जा रही है और इसीलिए कपास के अगेती बिजाई पर भी जोर दिया जा रहा है। झारखंड के सभी ration card धारकों को अब हर महीने ration में चना दाल दिया जाएगा। इस कार्ड में गुलाबी, पीला और हरा कार्ड शामिल है। इसमें 58 लाख परिवार के 15 लाख लाभुकों को लाभ दिया जाएगा। इस योजना को लागू करने के लिए खाद्य आपूर्ति विभाग ने प्रस्ताव भी तैयार कर लिया है, जिसमें हर ration card धारकों को 5 किलो तक चना दाल दिया जाएगा। फिलहाल इस प्रस्ताव को अंतिम अनुमति देने के लिए कैबिनेट में भेजा जा रहा है। uttar Pradesh के सभी कृषि विश्वविद्यालयों में आने वाले 6 महीनों में 417 रिक्त शैक्षणिक पदों को भरा जाएगा। साथ ही कृषि विज्ञान केंद्र के 143 रिक्त पदों के लिए भी वैकेंसीज हैं। प्रदेश में 4 कृषि विश्वविद्यालय अयोध्या, कानपुर, मेरठ और बांदा में स्थित हैं, जिसमें ICAR, BHU, शियार्ट्स, नैनी कृषि संस्थान और NGO संस्थान से 22 कृषि विज्ञान केंद्र शामिल हैं।
तो वहीं उत्तर भारत के कई राज्यों में बढ़ती गर्मी ने लोगों को परेशान कर दिया है। लगातार चल रही गर्म हवाओं के साथ दिल्ली में फिर से लू की स्थिति बनी हुई है। आईएमडी की माने तो दिन के समय मौसम साफ रहेगा और आने वाले 2 दिन में लू से राहत नहीं मिलेगी। तो वहीं दिल्ली में न्यूनतम तापमान 27 डिग्री और अधिकतम तापमान 41 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है। इसी तरह की अन्य खबरों के लिए जुड़े रहिए Krishi Jagran के साथ। धन्यवाद।